इस वीडियो में बात करने वाले हैं जो भी हमारे B A B S C B com के थर्ड सेमेस्टर के छात्र जिनको कल परसों या फिर आने वाले दिनों में परीक्षा देनी है को curricular subject की, जिसका नाम है human value and environment studies, जिसको हिंदी में बोलते हैं मानव मूल्य और पर्यावरण अध्ययन। ये आपका को curricular subject होता है, अनिवार्य प्रश्न पत्र जिसकी परीक्षा आपको देनी होती है होती है, ये आप सभी को अच्छे से मालूम है। और ये बी ए तृतीय सेमेस्टर में होता है। और कल मैंने महासंग्राम वीडियो अपलोड की थी और आज पेपर हुआ था। कुछ यूनिवर्सिटियों में परीक्षाएँ आज हो चुकी हैं, कुछ में कल हैं। और मैंने जो पेपर मतलब कि जो मैंने कल क्वेश्चन बताए थे और जो आज पेपर हुआ था मैंने देखा तो मेरे द्वारा बताए गए करीब करीब human value and environment studies के करीब करीब 30 से 35 नंबर मेरे द्वारा बताए गए परीक्षा में प्रश्न आए थे। गारंटी के साथ मैंने बताया था कि आपको इतने प्रश्न तो कम से कम देखने को मिलेंगे। कम से कम मैंने 30-35 तो देखे ही, हालांकि इससे ज़्यादा भी हो सकते हैं। मैंने जहाँ तक देखा, नज़र जहाँ तक मेरी गई तो 30 से 35 क्वेश्चन मेरे द्वारा बताए गए थे, ठीक है। और मैंने आपको कुछ शॉर्टकट ट्रिक और टिप्स बताई थी, उनको जिन छात्रों ने अपनाया है, ठीक है, तो उनको पूरी सफलता मिलेगी। मैं आपको एक बात बताऊं, अगर आपको देखिए ये मेरी जिम्मेदारी बनती है और मेरी कुछ एक मान लीजिए रिस्पॉन्सिबिलिटी भी बनती है, ठीक है। मैं आपको बता दूं कि अगर आप को curricular subject में जो मैं ट्रिक्स बता रहा हूं, जो टिप्स बता रहा हूं, अगर इनको अगर आप लोग इम्प्लीमेंट करते हैं तो परीक्षा में आपको कोई भी फेल नहीं कर सकता। अगर तब भी आप फेल हो जाते हैं तो ये आपकी सबसे बड़ी बेवकूफ़, आपसे बड़ा कोई है ही नहीं, क्योंकि मैं आपको इतना आसान टिप्स और ट्रिप्स, देखिए टिप्स मतलब कि दो चीज़ होती हैं, एक होता है टिप्स, एक होता है ट्रिक्स। मैं आपको दोनों बता चुका हूं और क्वेश्चन भी मोस्ट इंपॉर्टेंट बता चुका हूं, तब भी अगर आप परीक्षा में फेल हो जाए तो बेकारी है, ठीक है। तो वो अगर आप अपना लेंगे तो कोई भी फेल नहीं कर पाएगा, आप चाहे पढ़े हों या फिर कुछ ना पढ़े हों। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है आज किस वीडियो का कि विश्व बैंक को किस अन्य नाम से जाना जाता है, बताइए कमेंट सेक्शन में। बहुत ही पॉपुलर, बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन है, बहुत ही कई बार परीक्षा में पूछा जा चुका है। तो बताइए इसमें से कौन सा सही उत्तर होगा, ऑप्शन ए या फिर बी या फिर सी या फिर डी। आपकी जानकारी के लिए बता दें, विश्व को आई बी आर डी के नाम से भी जाना जाता है, यानी कि जो वर्ल्ड बैंक होती है जिसको विश्व बैंक के नाम पे जाना जाता है, इसको आप लोग क्या बोलते हैं, इसको आप लोग आई बी आर डी भी बोला जाता है, फिर आप बोल सकते हैं। ये हाई लेवल का क्वेश्चन कई बार परीक्षा में रिपीटेड है। अगला प्रश्न है कि सरकार द्वारा सार्वजनिक क्षेत्र के समता हिस्सा का निजी क्षेत्र के हाथों बेचना क्या कहलाता है। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, तो ध्यान से सुनेंगे इसका उत्तर, सही उत्तर हो जाएगा, उसको कहेंगे, ठीक है, ध्यान सुनेंगे, विनिवेश कहेंगे, विनिवेश, ठीक है। वीडियो को अंत तक देखते रहना है क्योंकि इस वीडियो में आप लोगों को 200 क्वेश्चन इस वीडियो में बताने वाला हूं। बाकी आपको उसके अलावा हम आपको करीब करीब 500 क्वेश्चन की पीडीएफ भी देने वाला हूं और आपको टिप्स एंड ट्रिक्स भी बताने वाला हूं कि आप बिना पढ़े भी, कुछ पढ़ाई करके भी आप लोग एग्जाम में कैसे पास हो सकते हैं कोर curricular subject में। तो एंड तक देखते रहिएगा, आपको पूरी सफलता मिलेगी, ठीक है। कहीं आपको जाने की आवश्यकता नहीं, हम पूरी तरह आपके सपोर्ट में हैं, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न ये कह रहा है कि डब्ल्यू टी ओ किसका पूर्ण रूप है, मतलब डब्ल्यू टी ओ का फुल फॉर्म क्या होता है। तो डब्ल्यू टी ओ का जो फुल फॉर्म होता है आपको बताना कमेंट सेक्शन में जिन छात्रों को मालूम है।
तो इसका पूरा नाम होता है विश्व व्यापार संगठन, याद रखेंगे। क्या नाम है? विश्व व्यापार संगठन, डब्ल्यू टी ओ का पूरा नाम। सुन लीजिए, ध्यान से सुन लीजिए। डब्ल्यू का मतलब होता है वर्ल्ड, क्या होता है? वर्ल्ड, ठीक है, यानी कि दुनिया, ओके। और टी का मतलब होता है ट्रेड, ठीक है, और जो ओ है इसका मतलब होता है ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, ऑर्गेनाइजेशन। तो डब्ल्यू टी ओ का पूरा नाम होता है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, जिसको हिंदी में विश्व व्यापार संगठन बोलते हैं। याद रखेंगे, पॉपुलर, कई बार परीक्षा में रिपीटेड क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ, एक एक क्वेश्चन चुन चुन के मैंने इस वीडियो में रखा जो आपके एग्जाम के नज़रिए से महत्वपूर्ण हो और पिछले सालों में पूछे जा चुके हैं। कोई ये नहीं कि कहीं से भी उठा के कुछ भी डाल दिया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में आर्थिक सुधारों का प्रारंभ किया गया, यानी कि भारत में जो आर्थिक सुधार है, यानी कि फाइनेंशियल जो सुधार है, वो किस सन से शुरुआत की गई है भारत में। बहुत ही पॉपुलर, कई बार परीक्षा में रिपीटेड क्वेश्चन है, ठीक है। तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, उन्नीस सौ इक्यानबे से आर्थिक सुधारों में परिवर्तन या फिर सुधार शुरू किया गया था कि भैया अब हम फाइनेंशियली स्ट्रांग होंगे, भारत वाले ने कहा का, क्योंकि काफ़ी अंग्रेजों ने हमें लूट लिया है, ठीक है, अब हम हर क्षेत्र में अपना एक परिवर्तन लाएंगे और सुधार करने की कोशिश करेंगे ताकि हम भी स्ट्रांग हो सकें अन्य देश की तरह। तो ये शुरुआत हुई उन्नीस सौ इक्यानवे से, ठीक है। और अगला प्रश्न है कि भारत के आर्थिक सुधारों के संदर्भ में एलपीजी का पूरा नाम क्या है या फिर एलपीजी का पूर्ण रूप बताइए, ठीक है। तो भारत के आर्थिक सुधारों में एलपीजी का जो पूरा नाम होता है कमेंट सेक्शन में बताइए, जिन छात्रों को मालूम है सही उत्तर इसका बताइए। सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, बताइए कमेंट सेक्शन में। का पूर्ण रूप होता है, ध्यान से सुन लीजिए, उदारीकरण, निजीकरण, वैश्वीकरण, ठीक है, इसलिए सही उत्तर इसका हो जाएगा सी नंबर, ठीक है। अगला है कि उदारीकरण के प्रतिकूल प्रभाव है, कौन सा प्रभाव है, ठीक है, उदारीकरण के प्रतिकूल इन ऑप्शनों में से, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी, क्योंकि भैया ये कृषि संकट के अंतर्गत भी आता है, ठीक है, प्रभाव मतलब प्रतिकूल प्रभाव है, लघु उद्योग यानी कि छोटे जो व्यापार होते हैं उनके भी है, और साथ साथ में आय असमानता के भी, ठीक है, असमानता के है, ठीक है, तो सही उत्तर इनमें से सभी हो जाएगा, ओके। अगला प्रश्न है कि विदेशी व्यापार को बढ़ाने के लिए इनमें से कौन से उपाय करने चाहिए, तो आपको बताना है सीमा शुल्क दरों में कमी करना, ठीक है, नियतांत को विदेशी बाजार से ऋण लेने की सुविधा, ठीक है, निर्यातकों को बेहतर आधारित आधारिक संरचना उपलब्ध कराना, ठीक है। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जो उपाय किए जाने चाहिए ये सभी किए जाने चाहिए, इसलिए सही उत्तर इसका डी हो जाएगा, इनमें से सभी, ठीक है। अब आपको तिरपन नंबर क्वेश्चन दिख रहा है, कह रहा है कि भारतीय रुपये का अवमूल्यन किया गया था, किस सन में किया गया था। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है। भारतीय जो रुपये है इसका अवमूल्यन जो किया गया था कब किया, मतलब कि किस मंथ किया गया था और कौन से सन में किया गया था।
तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, जुलाई उन्नीस सौ इक्यानबे में, ठीक है, अवमूल्यन किया गया था। बहुत ही पॉपुलर, बहुत ही कई बार परीक्षा में रिपीटेड और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। अगला प्रश्न आप लोगों के समस्त है, ध्यान से सुनेंगे। कौन सा है कि नई आर्थिक नीति उन्नीस सौ इक्यानवे को कहा जाता है, कौन सी नीति के नाम पे कहा जाना जाता है जो आर्थिक नीति उन्नीस सौ इक्यानबे में आई, ठीक है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा, बताइए। सही उत्तर हो जाएगा बी नंबर, ठीक है, यश नीति के नाम से जाना जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि सरकार द्वारा लगाए गए प्रत्यक्ष या भौतिक नियंत्रणों में अर्थव्यवस्था को मुक्त करना जाना जाता है किस नाम से, ठीक है। तो जो आपको पचपन नंबर प्रश्न दिख रहा है इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, उदारीकरण के नाम से जाना जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि अवमूल्यन का क्या अर्थ है भैया, तो अवमूल्यन का आपको अर्थ बताना है। तो अवमूल्यन का जो अर्थ होता होता है विदेशी मुद्राओं के संदर्भ में एक मुद्रा के आधिकारिक मूल्य को कम करना, इसलिए सही उत्तर ए हो जाएगा, ठीक है, याद रखेंगे। अगला है प्रश्न कि नई आर्थिक नीति में किसे सम्मिलित किया गया है, तो नई जो आर्थिक नीति बनाई गई उसमें किस चीज़ को सम्मिलित किया गया है इन ऑप्शनों में से, तो जिसको सम्मिलित किया गया है उसका नाम है, बताइए भैया। निजीकरण को भी सम्मिलित किया गया है, उदारीकरण को भी सम्मिलित किया गया है, वैश्वीकरण को भी सम्मिलित किया गया है नई आर्थिक नीति में, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा उपरोक्त में से सभी या फिर इनमें से सभी, ओके। अगला अट्ठावन नंबर क्वेश्चन दिख रहा है कि कौन सा एक नई आर्थिक नीति का एक घटक नहीं है, बाकी सभी हैं, बताइए। तो सिंपल सा इसका उत्तर हो जाएगा डी नंबर, आयात, ठीक है, प्रतिस्थाप, ठीक है, स्थापन नहीं है, बाकी सभी इसके घटक है, क्योंकि ऊपर वाला क्वेश्चन इससे मैच कर रहा है, ठीक है। ध्यान से आप लोग समझेंगे क्वेश्चन फिर उत्तर देंगे, ठीक है। अगला कह रहा है कि ध्यान से सुनेंगे कि वर्तमान में आवश्यक लाइसेंसिंग वाले उद्योगों की संख्या, ठीक है, तो चलिए बताइए कितनी है, कमेंट सेक्शन में आप सभी बताइए अगर आपको मालूम तो। सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, पाँच है, ठीक है। अगला है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर कौन है, बहुत ही पॉपुलर, बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन है, आप सभी को वैसे भी जानना चाहिए। बताइए कमेंट सेक्शन में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर कौन है, कमेंट में बताइए आप सभी इसका उत्तर। सिंपल सा इसका उत्तर लिखेंगे आप सभी, शशि, ठीक है, शक्तिकांत दास जी हैं, ठीक है, कौन है, शक्तिकांत दास जी हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर। जो आपका रुपया पैसा जो आप लोग नोट देखते हैं आजकल, ठीक है, वो कौन जारी करता है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। जितने भी बैंकिंग सेक्टर को मैनेजमेंट का कौन काम करता है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। सभी जितने भी अथोरा मतलब कि अथॉरिटी है या फिर कुछ भी है उस तरह की चीज़ें बैंकिंग से संबंधित, वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ही प्रोवाइड करती है, चाहे वो पंजाब नेशनल बैंक हो, चाहे स्टेट बैंक हो, चाहे बैंक ऑफ इंडिया, चाहे यूनियन बैंक, चाहे एच डी एफ सी, ठीक है, चाहे सेंट्रल बैंक, एनी बैंक, ठीक है, ये सब मैनेजमेंट का काम किसका है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर कौन है, शक्तिकांत दास जी, याद रखेंगे। अगला है कि साइबर सुरक्षा क्या है। साइबर सुरक्षा आपको यहाँ पर कई सारे ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें सही उत्तर आपको बताना है, ठीक है। तो सही उत्तर आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइए। इकसठ नंबर का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी नंबर सभी उल्लिखित हैं, यानी कि साइबर सुरक्षा का मतलब होता है साइबर सुरक्षा जो मेवियर के खिलाफ सुरक्षा प्रदान करती है। मतलब कि आप ऑनलाइन कुछ काम कर रहे हैं तो कोई आपका जो पा जैसे पेटीएम फ़ोन पे चलाते हैं तो आप लोग का जो हैक ना कर ले, मतलब कि जो आप लोग पासवर्ड डालते हैं या फिर आपके अकाउंट से कोई पैसा ना निकाल ले, ठीक है। तो ये सब क्या होती है, साइबर सुरक्षा और सिक्योरिटी के माध्यम से ही ये सब पॉसिबल होता है। अगर ना हो तो आतंकी लोग और प्लस हैकर लोग इतने तगड़े होते हैं ना कि आपके अकाउंट दस लाख पे जीरो कर देंगे चंद सेकंडों में, ठीक है। तो ये सभी चीज़ें होनी चाहिए। साइबर सुरक्षा साइबर आतंकवादियों के खिलाफ सुरक्षा प्रदान करती है, साइबर सुरक्षा सिस्टम को अ, साइबर हमलों से बचाती है, ठीक है। साइबर सुरक्षा, साइबर सुरक्षा का मतलब हुआ कि ऑनलाइन जो धोखाधड़ी होती है, ठीक है, उससे संबंधित क्वेश्चन है या फिर उससे संबंधित शब्द है, साइबर क्राइम, साइबर अपराध, ये सब जो आपने सुना होगा, ठीक है ना। अगला प्रश्न है कि भैया साइबर सुरक्षा किससे रक्षा आ, करती है? तो आप सभी को यहाँ पर आप ऑप्शन दिए गए भैया साइबर सुरक्षा अपराधियों की सुरक्षा करती है, प्लस ठीक है अपराधियों की सुरक्षा के लिए होती है, ठीक है। साइबर सुरक्षा इंटरनेट से जुड़े सिस्टम की सुरक्षा करती है, साइबर, ठीक है, हैकरों की से कोई कुछ हो ना पाए उनसे सुरक्षित करती है, ठीक है। और इसलिए सही उत्तर हो जाएगा उल्लिखित इनमें से सभी ऑप्शन। सॉरी एक मिनट एक मिनट एक मिनट, मिस्टेकिंग मिस्टेक माइंड और कहीं अलग कहीं था, हम क्वेश्चन पे फोकस नहीं कर पाए। क्वेश्चन पहले समझिए, लिखा है कि साइबर सुरक्षा किससे रक्षा, मतलब कि किससे रक्षा करती है, साइबर सुरक्षा किससे रक्षा करती है? अपराधियों की रक्षा करती है? बिल्कुल नहीं, नहीं करती। साइबर का साइबर सुरक्षा कभी भी अपराधियों की रक्षा नहीं करती है ना तो, ठीक है, साइबर सुरक्षा इंटरनेट से जुड़े सिस्टम की सुरक्षा करती है, ठीक है, और ना जो हैकर लोग होते हैं उनको सुरक्षा करती है, ठीक है। इन सभी को सुरक्षा करने का काम नहीं है, इसलिए सही हो जाएगा उल्लिखित में से कोई भी नहीं, ठीक है। इस बात को ध्यान रखेंगे हम। क्वेश्चन जल्दी में जल्दी में हम कुछ और समझे और कुछ और निकला, लेकिन आपको क्वेश्चन अच्छे से समझ लेना है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि कंप्यूटर सुरक्षा का जनक कौन है? बहुत ही पॉपुलर, बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन है, ठीक है। तिरसठ नंबर प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा, बताइए। कंप्यूटर सुरक्षा का जनक की बात हो रही है, ना कि कंप्यूटर के जनक की बात हो रही है। कंप्यूटर के जनक चार्ल्स बेबेज जी हैं और कंप्यूटर सुरक्षा के जो ना जो जनक हैं वो हैं अगस्त, ठीक है, केर खप्स जी। ओके, अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसी कंप्यूटर सिस्टम नेटवर्क की या उनकी संबंधित जानकारी को चुराने, जासूसी करने, क्षतिग्रस्त करने या नष्ट करने के प्रयास के रूप में परिभाषित किया गया है। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है। चौंसठ का सही उत्तर हो जाएगा ए नंबर, साइबर हमला, ठीक है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा साइबर सुरक्षा के एक प्रकार है, ठीक है, सुरक्षा के एक प्रकार कौन सा है? तो बहुत सारे ऑप्शन दिए गए, इनमें जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि नेटवर्क सुरक्षा भी है, बादल सुरक्षा भी, आवेदन सुरक्षा भी, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा उपरोक्त में से सभी, यानी कि उपरोक्त सुरक्षा, ठीक है।
अगला है कि साइबर सुरक्षा की विशेषताएँ क्या हैं? तो साइबर सुरक्षा की जो विशेषताएँ हैं वो हैं, ठीक है, अनुपालन, खतरे की रोकथाम, आंतरिक खतरों के खिलाफ रक्षा, इसलिए सही उत्तर उपरोक्त में से सभी। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा नेटवर्क सुरक्षा का उद्देश्य है? ठीक है, तो सड़सठ का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, वफादारी, गोपनीयता, उपलब्धता, इसलिए सही उत्तर उपरोक्त में से सभी या फिर इनमें से सभी होगा। ठीक है, अगला कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा साइबर अपराध नहीं है? ठीक है, इन ऑप्शनों में से तो अठहत्तर अड़सठ नंबर क्वेश्चन जो दिख रहा है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर इसका सही डी नंबर। ठीक है, ए आई एस, ठीक है, ये साइबर अपराध नहीं है। ओके, अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन साइबर सुरक्षा का एक घटक है? ठीक है, सुरक्षा का एक घटक कौन सा है? सिक्सटी नाइन का जो क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, वो है, बताइए कमेंट सेक्शन में। सिक्सटी नाइन का सही उत्तर हो जाएगा A number, internet of things. ठीक है, अगला सत्तर नंबर के निम्नलिखित में से कौन सा साइबर हमले का एक प्रकार है? तो एक जो साइबर हमले का जो एक प्रकार है इन ऑप्शनों में से वो है, बताइए कमेंट सेक्शन में आप सभी। ठीक है, सत्तर का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि फिशिंग, पासवर्ड हमला, ठीक है, ठीक है, एक क्यूएल इंजेक्शन, ये सभी हैं। ओके, अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा साइबर सुरक्षा का लाभ नहीं है? तो इनमें से जो सुरक्षा का लाभ नहीं वो है सिस्टम को, ठीक, को धीमा बनाता है। ठीक, सिस्टम को धीमा बनाता है, ये एक लाभ नहीं है। ओके, अगला प्रश्न है कि साइबर स्पेस किसके द्वारा गढ़ा गया था? बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है। ठीक है, तो बहत्तर नंबर जो क्वेश्चन दिख रहा है इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, विलियम गिब्सन, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन याद रखेंगे, साइबर स्पेस विलियम गिब्सन द्वारा गढ़ा गया था। ठीक है, अगला क्वेश्चन कि साइबर प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में हैकिंग किस वर्ष एक व्यापारिक सॉरी किस वर्ष एक व्यवहारिक अपराध और चिंता का विषय बन गया था, किस सन में? ठीक है, याद रखेंगे इस सन का नाम। सही उत्तर हो जाएगा 1970। ठीक है, 1970 में ये चिंता का विषय बन गया था। ठीक है, अगला प्रश्न है कि सरकारों ने देश या राज्य के लिए साइबर सुरक्षा प्रदान करने के लिए कुछ ठीक है, अत्यधिक कुशल हैकर्स को काम पर रखा है, इस प्रकार के हैकर्स को क्या कहा जाता है? ठीक है, तो इस प्रकार के हैकर को कहा जाता है राष्ट्र राज्य प्रायोजित हैकर। ठीक है, अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा अधिनियम साइबर सुरक्षा का उल्लंघन करता है? ठीक है, पचहत्तर का सही उत्तर आप लोग बताना बी नंबर हो जाएगा। ठीक है, पचहत्तर का हमला। ओके, अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सी कार्रवाई साइबर सुरक्षा पे समझौता करती है? तो छिहत्तर का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, धमकी। ठीक है, अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा हैकिंग दृष्टिकोण है जहाँ पर या फिर जहाँ साइबर अपराधी अतिरिक्त ट्रैफिक को, ठीक है, बरग लाने या पर्याप्त करने के लिए नकली वेबसाइट या पेज डिजाइन करते हैं? बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है। सतहत्तर का ए नंबर सही उत्तर हो जाएगा, वो है फार्मिंग। ठीक है, अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन एक पीयर टू पीयर साइबर अपराध नहीं है? ठीक है, पीयर टू पीयर साइबर अपराध नहीं है, कौन सा इन ऑप्शनों में से? ठीक है, तो वो है, ठीक है, क्रेडिट कार्ड का विवरण डीप वेब में लीक हो जाता है। ठीक है, पॉपुलर क्वेश्चन है। ठीक है, याद रखेंगे। अठहत्तर का जो सही उत्तर होगा option number C, credit card का विवरण डीप वेब में लीक हो जाता है। ठीक है, ये पीर टू पीर साइबर अपराध नहीं है। अगला प्रश्न है कि एक साइबर क्रिमिनल या पैठ परीक्षक अतिरिक्त डेटा का उपयोग करता है जो मेमोरी में कुछ विशेष निर्देशों को संग्रहित करता है ताकि गतिविधियों के लिए सिस्टम को निम्नलिखित में से किस हमले में तोड़ दिया जा सके। ठीक है, तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा 79 जो प्रश्न दिख रहा है इसका सही उत्तर हो जाएगा बी, वो है बफर ओवरफ्लो। ओके, अगला प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा साइबर हमलावर आमतौर पर किसी लक्ष्य या पीड़ित उपयोगकर्ता का आईपी पता प्राप्त करने के लिए लक्षित करते हैं। तो 80 नंबर प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा, सी नंबर। ठीक है, 80 का सी यानी कि वेबसाइट जिस पेज जैसे कहीं पर आप कुछ भी सर्च करते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसे सिस्टम या नेटवर्क को नुकसान पहुंचाने, नुकसान पहुंचाने या खतरे का बढ़, ठीक है, खतरे का कारण बनने के प्रयास के रूप में परिभाषित किया जाता है, उसको क्या कहते हैं? ठीक है, तो उसको कहते हैं साइबर अटैक। ओके, ठीक है, तो इसी से संबंधित आपको और भी क्वेश्चन दिखेंगे, कुल मिला के साइबर से जुड़े क्वेश्चन हैं यहाँ पर। अगला मोस्ट इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है उसको हम बता दें आपको, लिखा है कि हैकर शब्द की उत्पत्ति कहाँ से हुई, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है। ठीक है, चौरासी नंबर, ये परीक्षा में कई बार रिपीटेड है। ठीक है, तो हैकर शब्द की जो उत्पत्ति वो एम आई टी से हुई है। कहाँ से हुई है? एम आई टी से हुई है। अगला प्रश्न है कि सिस्टम या नेटवर्क में कमजोरी की, कमजोरी के अस्तित्व को क्या कहा जाता है? सिस्टम या नेटवर्क में जो वीकनेस मतलब कि स्लो चलता है तो उसको क्या कहा जाता है? ठीक है, तो पचासी नंबर जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, उसको कहेंगे शोषण हो रहा है इसमें। ठीक है भाई, कहीं ना कहीं डाटा लीक हो रहा है या फिर कहीं कहीं ना नेटवर्क लीक हो रहा है तब उसका शोषण ही तो हो रहा है एक तरीके से। अगला प्रश्न है भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम 1988 के प्रावधानों के तहत एक विशिष्ट न्यायाधीश के समक्ष अभियोजन चलाने वाले व्यक्ति को एक माना जाएगा, क्या माना जाएगा? ठीक है, तो छियासी नंबर प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, उसे कहा जाएगा लोक अभियोजक। ठीक है, बुनियादी शिक्षा के प्रवर्तक कौन थे? तो बुनियादी शिक्षा के प्रवर्तक का नाम बताना है, तो उनका नाम है महात्मा गांधी जी। ठीक है, सतासी का बी नंबर सही उत्तर होगा। ठीक है, अगला है कि उड़ीसा में बुनियादी शिक्षा प्रशिक्षण केंद्र कहाँ खोला गया है, किस स्थान पे? तो आपको अट्ठासी नंबर प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, कहाँ पर खोला गया है? अनुगाली में। ठीक है, अगला कि बुनियादी शिक्षा कब बनाई गई थी, किस सन में बनाई गई थी? तो नवासी नंबर का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ सैंतीस में। अगला कि बुनियादी शिक्षा की आयु सीमा क्या है, किस किस उम्र के बीच बुनियादी शिक्षा ग्रहण की जाती है? ठीक है, तो जो आपका नब्बे नंबर प्रश्न है इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक, वो सात से चौदह के बीच की आयु यानी कि उम्र में। ठीक है, अगला प्रश्न है कि रूरल एरिया में बेसिक शिक्षा स्कूल किस वर्ष खोले गए थे? मतलब जो आप लोग गांव में सरकारी स्कूल देखते हैं, ये इनकी स्टार्टिंग कब हुई थी, किस सन से हुई थी? तो इक्यानबे प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ पैंतालीस से याद रखेंगे। अगला प्रश्न है कि किस पत्रिका में शिक्षा पाठ्यक्रम, किस पत्रिका में शिक्षा पाठ्यक्रम प्रकाशित किया गया था? बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है बी। बानबे का जो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी ठीक है, हरिजन में पत्रिका में प्रकाशित किया गया था, ठीक है, प्रकाशित किया गया था। अगला प्रश्न है कि बुनियादी शिक्षा में किस पहलू की अपेक्षा की गई है? तो बुनियादी शिक्षा में, ठीक है, जिस पहलू की अपेक्षा की गई है उसका नाम है रचनात्मक। अगला कि निम्नलिखित में से कौन सी बुनियादी शिक्षा की विशेषता नहीं है? चौरानबे का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, कौन नहीं है? यह मातृभाषा पर जोर नहीं देता है, ठीक है। अगला है कि पंचानबे की शिल्प केंद्रित शिक्षा पर किसने बल दिया है? कौन से प्रमुख हमारे स्वतंत्रता संग्रामी ने विशेष बल दिया है? पंचानबे का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, उनका नाम है अरबिंदो, नाम तो सुना ही होगा इंग्लिश में आप लोगों ने खास करके। अगला है कि एम के गांधी ने किस वर्ष मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा लागू की गई थी? मतलब कि सबके लिए ज़रूरी हो और फ्री शिक्षा हो, ठीक है। तो जो आपको छियानबे प्रश्न दिख रहा है, छियानबे नंबर, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उन्नीस सौ सैंतीस में, ठीक है। अगला है कि गांधी जी ने किस वर्ष साबरमती में एक आश्रम की स्थापना की गई थी, जो कि बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन आप सभी जानते ही हैं, ठीक है, इसके बारे में अच्छे से समझते होंगे, ठीक है। तो आपको ये जो प्रश्न दिख रहा है, ठीक है, सत्तानबे प्रश्न, इसका जो सही उत्तर हो जाएगा कमेंट सेक्शन में अगर आपको मालूम है तो ज़रूर बताएं। सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सत्तानबे का बी, उन्नीस सौ पंद्रह में। ओके, अगला प्रश्न कह रहा है कि किसने कहा शिक्षा मनुष्य और बच्चे के शरीर, मन और आत्मा में सर्वश्रेष्ठ का सर्वश्रेष्ठ का सर्वांगीण चित्रण है? तो ये जो कहा गया है वो कहा गया है एम के गांधी के द्वारा, सही उत्तर ए, ए नंबर हो जाएगा, ठीक है। अगला है कि बुनियादी शिक्षा का दूसरा क्या नाम है? तो बुनियादी जो शिक्षा है इसका जो दूसरा नाम है याद रखेंगे, इसका सही उत्तर हो जाएगा डी नंबर, ठीक है, नाइन्टी नाइन का डी वो है ए, नई तलीम। ओके, एक मिनट, हाँ निन्यानवे का डी ही होगा, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ए, बुनियादी शिक्षा में शिक्षा का माध्यम क्या हो क्या था? तो बुनियादी शिक्षा में शिक्षा का जो माध्यम था वो था मातृभाषा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठासी, उन्नीस सौ अट्ठासी अधिनियम का आ, संख्या कितनी है, मतलब कौन सी संख्या है? तो एक सौ एक का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, उनचास। अगला प्रश्न है कि भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठासी के निबंध में संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? तो यहाँ पर कई सारे ऑप्शन दिए गए हैं, एक सौ दो का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि उपरोक्त में से सभी हो जाएगा, क्योंकि ये सब सही है, ठीक है। अगला निम्नलिखित में से कौन भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ अठासी के तहत परिभाषित चुनाव शब्द के अंतर्गत नहीं आता? तो यहाँ पर कई सारे ऑप्शन दिए गए, इनमें सही उत्तर पहला ही होगा, केंद्र सरकार के तहत मान्यता प्राप्त सेवा संघों के पदाधिकारियों के चयन के उद्देश्य से किसी भी कानून के तहत आयोजित चुनाव, ठीक है, ये होगा सही उत्तर। ओके, अगला प्रश्न आपके समक्ष प्रस्तुत है कि भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठासी के तहत परिभाषित लोक सेवक का अर्थ क्या है, ठीक है। तो इन ऑप्शनों में से सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, उपरोक्त में से सभी, क्योंकि ये सभी ऑप्शन सही हैं, ठीक है, पढ़ लीजिएगा आप लोग। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से या फिर निम्न में से कौन भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठासी के तहत परिभाषित लोक सेवक के अंतर्गत नहीं आता है? तो वो जो है नहीं आता, वो है उपरोक्त में से कोई भी नहीं आता, ठीक है। तो इसी तरह आपको प्रश्न देखने को मिलेंगे आपकी परीक्षा में, ठीक है, जो कि आपको तैयार कर लेना, आपके एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे, ठीक है। और कई बार परीक्षा में रिपीटेड भी हैं, जैसे कि एक सौ एक मिनट, हाँ, कई बार परीक्षा में सारे कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो रिपीटेड हैं। और फिलहाल मैं आपकी जानकारी के बता दूं, ये पूरी की पूरी पीडीएफ आपको Telegram व्हाट्सएप पे मिल जाएगी, ज़्यादा समय हम आपका नहीं लेंगे। और बाकी मैं आपको ये भी बता दूं, ध्यान से सुन लीजिएगा कि मैंने एक महासंग्राम वीडियो अपलोड कर दी है कल, जिसमें करीब करीब 500 क्वेश्चन करीब हैं, ठीक है। तो उन पाँच क्वेश्चन जो 500 क्वेश्चन आंसर है उन पे एक नज़र डाल दीजिएगा। बाकी ये वाली पीडीएफ भी आपको Telegram व्हाट्सएप पे मिल जाएगी, उस पर भी थोड़ा आपको ध्यान दे देना। बाकी मैं आपको ट्रिक्स, ट्रिक और टिप्स बता दे रहा हूँ जो कि आपको फॉलो करना है और परीक्षा में आप सफल होंगे, ठीक है। आपको जैसे कि एक क्वेश्चन है, ठीक है, ठीक है, ये क्वेश्चन है कि प्राचीन काल की शिक्षा प्रणाली का स्रोत क्या माना गया है, ठीक है। तो जहाँ पर आपको चार मतलब कि इस तरह ऑप्शन दिखेंगे और लास्ट वाला ऑप्शन यदि इस तरह है कि ये सभी या फिर इनमें से सभी या फिर उपरोक्त में से सभी या फिर इनमें से कोई नहीं, तो ज़्यादातर आपको यही वाला लास्ट वाला ऑप्शन सिलेक्ट करना है। जिन जिन भी क्वेश्चनों में उपरोक्त में से सभी, इनमें से सभी, ये सभी या फिर इनमें से कोई नहीं, ये ही वाला आपको सिलेक्ट करना है। जिस भी प्रश्न का उत्तर आपको नहीं मालूम है और उस प्रश्न के मतलब ऑप्शन नंबर लास्ट वाला ये सभी उपरोक्त में से सभी ये दिया है, तो यही वाला आपको टिक करना है, इस बात को नोट कर लीजिए, ठीक है। और कुछ क्वेश्चनों में आ और बा यानी कि सी नंबर में दिया जाएगा, भैया ए नंबर भी सही है और बी नंबर भी सही है, तो आपको वहाँ पर सी सिलेक्ट करना है, इस बात को ध्यान रखना है। बाकी सभी प्रश्नों को उत्तर देकर आना, कोई भी प्रश्न छूटने ना पाए क्योंकि माइनस मार्किंग नहीं है। आप जो मेरे द्वारा बताए गए क्वेश्चन हो इनको तैयार कर लेंगे और बाकी जो मैंने शॉर्ट कट ट्रिक बताई है उपरोक्त में से सभी या फिर इनमें से सभी, ठीक है, ये वाला टिक करके आए, क्योंकि मैं आपको बता दूं 75 नंबर का जो आपका पेपर होगा, ठीक है, उसमें से करीब करीब 20 से 30 नंबर के जो प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे उसमें लास्ट वाला ऑप्शन ये सभी, इनमें से सभी, उपरोक्त में से सभी यही आता है, ठीक है। मैंने एक्सपीरियंस कर लिया, मैंने देख भी लिया, कम से कम 20 से 30, बल्कि इससे ज़्यादा भी हो जाता है, तो करीब करीब आपके 30 नंबर तो यही पक्के हो जाएंगे। बाकी 10-5 नंबर जो है ना वो आप भाई 75 में से 10-5 क्वेश्चन ऐसे होंगे जिनके बारे में आपको जानकारी होगी, बस आपके 40 नंबर पक्के हो गए, पासिंग मार्क आपका पक्का हो गया। बाकी अगर आपने और अच्छे तैयार की है तो आपके और अच्छे नंबर आएंगे। ऑल द बेस्ट, आप सभी का एग्जाम है, इस सभी के पीडीएफ आपको Telegram व्हाट्सएप पे मिलेगी। कोई क्वेश्चन है तो ज़रूर पूछें। जय हिंद।